Hello friends, welcome back to the Learning Academy YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग बेसिकली बात करेंगे Geology of India के बारे में, जिसमें हम बेसिकली डिस्कस करेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ रॉक्स जो साथ मिल करके हमारे इंडिया को सेव करती हैं। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक एक करके हम सभी रॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को भी एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Till then you like, share and subscribe my YouTube channel. Geology of India और बेसिकली इंडियन रॉक ऑर्डर, ठीक, ये बेसिकली हमारी एट प्रकार की हैं। हिंदी में रॉक्स को सेल कहते हैं, ठीक। तो हमारी जो फर्स्ट टाइप ऑफ रॉक है इंडियन रॉक, वो हमारी आर्कियन रॉक है। आर्कियन क्रम की चट्टानें हैं, ठीक। इनका टाइम पीरियड भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस टाइम पीरियड में ये बेसिकली बनी थी। इसके बाद हमारी आ जाती हैं Dharwar Rocks, फिर हमारी आ जाती हैं Cuddapah Rocks आ जाती हैं, इसके बाद हमारी Vindhyan Rocks आ जाती हैं, उसके बाद हमारी Godwana Rocks आ जाती हैं, फिर हमारा Deccan trap आ जाता है, फिर Teritiary Rocks आ जाती हैं, तृतीय क्रम की चट्टानें, फिर हमारी फोर्थ या फिर क्वाटरनरी टाइप्स ऑफ रॉक्स आ जाती हैं, ठीक है। अब एक एक करके हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे प्रत्येक रॉक के बारे में और उसके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में। सबसे पहले हमारी जो रॉक आ गई वो आ गई आर्कियन क्रम की चट्टानें, Archean rocks. They are basically formed by the cooling of hot and lava. जो हमारा धरती से इंटीरियर ऑफ the earth से हमारा जो लावा निकलता है उसके कूल हो जाने के बाद इन रॉक्स का फॉर्मेशन होता है, जो आर्कियन रॉक्स हैं। They are the oldest rock. तो हमारी जो आर्कियन रॉक्स हैं वो सबसे प्राचीनतम रॉक्स हैं, ओल्डेस्ट रॉक हैं। ये basically granite rocks are found with the result time and pressure with time gneiss and schist में कन्वर्ट हो जाती हैं। इसमें बेसिकली हमारी ग्रेनाइट टाइप्स ऑफ रॉक्स पाई जाती हैं आर्कियन रॉक्स में, जो कि टाइम के साथ साथ, टाइम और प्रेशर के साथ साथ ये नीस में, सिस्ट में कन्वर्ट हो जाती हैं ये रॉक्स। इसमें फॉसिल्स नहीं पाए जाते हैं in the Archean rocks. Reason क्या है कि नहीं पाए जाते हैं? क्योंकि ये वेरी ओल्ड हैं, ये बहुत पुरानी है, तब जीवन की उत्पत्ति नहीं हुई थी जब इन रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ था। So basically no fossils are found.
लेयर्स भी नहीं पाए जाएंगी, ठीक, लेयर्स भी नहीं फाउंड हो जाते हैं। So these are the two basic characteristics of the Archean rocks कि इसमें फॉसिल्स नहीं पाए जाएंगे, लेयर्स नहीं होंगी, ठीक। इसका रीज़न भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। और इसमें ग्रेनाइट टाइप्स ऑफ रॉक्स मिलेंगी, ठीक, जो कि हमारे टाइम और प्रेशर के साथ साथ नीस में या सिस्ट में कन्वर्ट हो जाएंगी। अब इन रॉक्स में एलिमेंट्स कौन कौन से पाए जाते हैं, तो इन रॉक्स में बेसिकली जो एलिमेंट पाए जाते हैं वो आयरन हो गया, कॉपर हो गया, जिप्सम हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया। So these are the element which are basically found in Archean rocks. अब Archean Rocks का डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं बेसिकली। तो Archean Rocks का डिस्ट्रीब्यूशन हमारा कर्नाटका में देखने को मिल सकता है, केरल में मिल जाएगा, आंध्र प्रदेश में मिल जाएगा, तमिलनाडु में मिल जाएगा और छत्तीसगढ़ में देखने को मिल जाएगा। राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और मेघालय में कहीं ना कहीं छोटा छोटा पार्ट में देखने को हमको मिल जाता है। इसके बाद हमारी आ जाती है Dharwar rocks. These are formed by the result of weathering and erosion of the Archean rocks. जो हमारी आर्कियन रॉक फॉर्म हुई थी, सो वो टाइम के साथ साथ उनका डेनुडेशन हुआ, मतलब उनका वेदरिंग एंड इरोजन हुआ। उनके वेदरिंग और इरोजन की वजह से जो हमारी Dharwar Rocks हैं उनका फॉर्मेशन हुआ, ठीक। They are formed as a result of deposition. जो रॉक्स Archean Rocks हैं उनका जो वेदरिंग इरोजन हुआ, उसके डिपॉजिट्स को एक जगह डिपॉजिट जब हुए तो उन्हीं के सेडिमेंट्स की वजह से इनका फॉर्मेशन हुआ और यहाँ पे हमें सेडिमेंट्री रॉक्स देखने को मिल जाएंगी। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं in Shimoga district of Karnataka. Karnataka में हमारी जो Archean Rocks पाई जा रही थी उसी का जब हमारा वेदरिंग इरोजन होगा तो उसी के जो सेडिमेंट्स एक जगह डिपॉजिट होंगे वहाँ पे हमारा Dharwar Rocks देखने को मिलेंगी। These are the first sedimentary rock but did not have fossils. ये हमारी पहली ऐसी सेडिमेंट्री रॉक्स थी जिनमें हमें फॉसिल्स देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि तब तक जीवों का विकास नहीं हुआ था, ठीक, ह्यूमन एवोल्यूशन नहीं हुआ था तब तक। इसमें हम देख लेते हैं एलिमेंट्स कौन कौन से पाए जाएंगे। इसमें हमारा बेसिकली गोल्ड देखने को मिल जाएगा, सिल्वर देखने को मिल जाएगा, कॉपर देखने को मिल जाएगा। Found in large quantity, hence it is more important in context of metals. धात्विक दृष्टि से, मेटेलिक दृष्टि से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रॉक्स हो जाती हैं, क्योंकि इसमें हमको गोल्ड, सिल्वर, कॉपर जैसे जो हमारे मेटल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में देखने को मिल जाते हैं। इसका डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम देखें तो कर्नाटका में, उड़ीसा में, साउथ एमपी में, गुजरात में और राजस्थान में कम अमाउंट में देखने को मिल जाता है।
इसके बाद हमारी कुडप्पा रॉक्स आ जाती हैं। ठीक, कुडप्पा क्रम की चट्टानें। These are formed from the result of weathering and erosion of Dharwar rock. सबसे पहले हमारी Archean Rocks थी, उनका वेदरिंग और इरोजन हुआ तो हमारी धारवाड़ रॉक्स बनी सेडिमेंटेशन की वजह से। इसमें फॉसिल्स नहीं पाए गए हैं क्योंकि तब के टाइम पीरियड में हमारा जो है लाइफ का एवोल्यूशन नहीं हुआ था। तो धारवाड़ रॉक्स जो हैं उनका जब वेदरिंग और इरोजन होगा तब हमारी कुडप्पा रॉक्स बनेगी। Cuddapah rocks are formed from the result of weathering and erosion of Dharwar rock, जैसा कि डिस्कस किया हमने। These are the examples of sedimentary rocks. They also do not comprises of fossils. इनमें भी हमारे फॉसिल्स देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि तब तक भी हमारा जीव का विकास नहीं हुआ था। These are the examples of sedimentary rocks. They also do not comprises of fossils. ठीक, इसका नाम आंध्र प्रदेश के कुडप्पा जिले पर पड़ा है। कुडप्पा जिले जो आंध्र प्रदेश का कुडप्पा जिला है यहाँ पे, उसकी वजह से इसका नाम कुडप्पा रॉक्स पड़ा है। इसमें जो हमारे एलिमेंट्स पाए जाते हैं वो सैंड स्टोन हो गए, लाइम स्टोन हो गए, मड हो गए, ठीक, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, मिट्टी, संगमरमर, धारवाड़ की अपेक्षा महत्वपूर्ण है। धारवाड़ रॉक जो है हमारी वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें हमारे जो एलिमेंट्स हैं लाइक गोल्ड, सिल्वर, कॉपर मिलते हैं तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट उसकी तुलना में हमारी जो कुडप्पा रॉक्स हैं वो कम इम्पोर्टेंट है, बट इम्पोर्टेंट ये भी हैं। अब हम लोग कुडप्पा रॉक्स का डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। तो ये हमारा आंध्र प्रदेश में हो जाएगा, छत्तीसगढ़ हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, दिल्ली हो गया, कर्नाटका हो गया और उड़ीसा हो गया। इसके बाद हमारी आ जाती है Vindhyan Rocks. ठीक, विंध्यन रॉक सबसे पहले हमारी Archean Rocks थी, उनका वेदरिंग इरोजन हुआ, यहाँ पे फॉसिल्स नहीं थे तो धारवाड़ रॉक्स बनी। इसमें हमारा गोल्ड, सिल्वर, कॉपर जैसे एलिमेंट मिल रहे थे, इनका वेदरिंग इरोजन हुआ तो कुडप्पा रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ। जीव का यहाँ पे विकास हो चुका था बट इसमें हमें फॉसिल देखने को नहीं मिले हैं। इसके बाद हमारे विंध्या रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ, यहाँ पे फॉसिल्स देखने को मिलते हैं। Formed as a result of weathering and erosion of Cuddapah rocks. Cuddapah rocks हैं, उनके वेदरिंग इरोजन की वजह से हमारी विंध्यन रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ है। ये फर्स्ट सेडिमेंट्री रॉक्स हैं which composed of fossils, जिसमें हमारे फॉसिल्स देखने को मिले हैं। जिसका नाम है वो ऑन विंध्याचल के नाम पर इसका नाम विंध्यन रॉक्स पड़ा है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम देखें तो बिहार के सासाराम से लेकर राजस्थान के चित्तौड़गढ़ तक डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। In the form of belt, पूरी बेल्ट देखने को मिल जाती है जैसे कि हमने बनाई है यहाँ पे। कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिल जाएगा। इसमें जो हमारे एलिमेंट्स मिलते हैं वो सैंड स्टोन हो गया, लाइम स्टोन हो गया, सांची स्तूप जो है वो भी पाया जाता है। दिल्ली का लाल किला, जामा मस्जिद, फतेहपुर सीकरी इन्हीं पत्थरों से मिलकर बनी है। सांची स्तूप ये सब चीज़ें इन्हीं विंध्यन रॉक से बनी है।
पन्ना और गोलकुंडा की माइनिंग जो है यहीं स्थित है। इसके बाद हमारी आ जाती हैं गोडवाना रॉक्स, जो कि कोल इसमें मिलता है हमको। Formation of such rocks have been taken place from Carboniferous period. जो हमारे अलग अलग पीरियड्स हैं, जो एराज हैं, इपोचेस हैं, उसमें हमारा कार्बोनिफेरस पीरियड है, उसमें इसका फॉर्मेशन हुआ है to Jurassic period. Carboniferous period से लेकर के जुरासिक पीरियड तक इनका फॉर्मेशन हुआ है। During this period cracks were made into the earth crust. Earth के क्रस्ट में क्रैक्स हो जाते हैं, ठीक, into the earth crust. Plant and animals have submerged into it. Plant और एनिमल उसमें सबमर्ज कर जाते हैं। Due to the high temperature and pressure और a long period of time they converted into coal. ठीक, ये हमारे फॉसिल्स में या कोल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। जो हमारी मान लीजिए ये धरती है, इसमें क्रैक पड़ गया, इसमें पेड़ और जो ह्यूमंस हैं वो इसी में चले गए, और समय के साथ साथ जब हाई टेम्परेचर और प्रेशर इन पे पड़ा तो ये हमारे कोल में कन्वर्ट हो गया। जो इंडिया का कोल फॉर्मेशन है वो लगभग 98% यहीं से मिलता है हमारे गोंडवाना रॉक से। ठीक, India 98% of the coal production comes from the Gondwana rocks. जो हमारी गोंडवाना रॉक्स है वहीं से इंडिया का लगभग 98% जो कोल है वो यहीं से आता है। अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन देखें गोंडवाना रॉक्स का तो वो झारखंड हो गया, Jharkhand, Chhattisgarh, West Bengal and eastern Karnataka. ठीक, ईस्टर्न कर्नाटका में ही हमारे गोंडवाना रॉक्स देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद हमारा टॉपिक आता है Deccan trap. Deccan trap, basaltic lava निकला, दो तीन बार बार निकल निकल के उसने लेयर बना ली है। आप देखते हैं इसको डिटेल में। It is formed from the Mesozoic era to Cretaceous period. ये मेसोजोइक एरा से लेकर के क्रेटेशियस पीरियड में इसका फॉर्मेशन हुआ। In this time period western India, Maharashtra, Karnataka, जो हमारा वेस्टर्न इंडिया है जैसे कि हमारा महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका हो गया, ठीक, मध्य प्रदेश हो गया, गुजरात हो गया, तेलंगाना हो गया, ये जो पार्ट है इंडिया का, इसमें बेसाल्टिक लावा, ठीक, बेसाल्टिक लावा का एरप्शन हुआ, टाइम टू टाइम हुआ। इसकी वजह से अलग अलग लेयर्स बनती गई और वो लेयर्स जो लेयर्स हैं वो जब कूल हुई, hence stair like deposition has taken place. ऐसे ऐसे डिपोजिशन होती गई और स्टेयर लाइक फॉर्मेशन होता चला गया। इससे अलग अलग लेयर्स का फॉर्मेशन हुआ। 3 डिवीजन डिपोजिशन हुआ, टेरेसिक पीरियड में, जुरासिक पीरियड में, क्रेटेशियस पीरियड में बेसाल्टिक लावा का एरप्शन हुआ। मान लीजिए ये हमारा वल्कनो है, यहाँ से लावा एरप्शन हो रहा है, तो अलग अलग लेयर्स का फॉर्मेशन करेंगी, स्टेयर लाइक फॉर्मेशन करेंगी, ठीक। उसकी वजह से हमारा डेक्कन ट्रैप देखने को मिलेगा। The weathering and erosion of the Deccan trap which is composed of basaltic lava, black soil is formed, जिसको हम रीगर सॉइल या कॉटन सॉइल भी कहते हैं। जो हमारी ये डेक्कन ट्रैप है, इसी का जब वेदरिंग इरोजन होता है तो हमारी ब्लैक सॉइल का फॉर्मेशन होता है। ब्लैक सॉइल में हमें कॉटन की फसल उगाने में काफ़ी मदद मिलती है, इसीलिए कॉटन सॉइल कहते हैं या रीगर सॉइल कहते हैं। इसके बाद हमारी जो रॉक्स आती हैं वो टर्शरी रॉक्स आ जाती हैं, तृतीय क्रम की चट्टानें। उसके अंदर हमारी गोंडवाना से लेकर के पैलोजोइक के कार्बोनिफेरस से लेकर मेसोजोइक के टेरेसिक जुरासिक तक डेक्कन। हाँ देखो ये अलग अलग टाइम पीरियड बताया गया है। गोंडवाना का पैलोजोइक से लेकर के कार्बोनिफेरस तक, मेसोजोइक से जुरासिक तक, डेक्कन ट्रैप जो हमारा मेसोजोइक के टेरेसिक जुरासिक क्रेटेशियस तक, ठीक। टर्शरी रॉक्स जो होती है हमारा सेनोजोइक में और लास्ट पीरियड के डिवीजन में तृतीय क्रम की चट्टानों का फॉर्मेशन हुआ। कब हुआ? Formation from the Eocene to Pliocene, Eocene से लेकर के प्लायोसीन तक इसका फॉर्मेशन देखने को मिलता है हमारा। ये बेसिकली हमने डिस्कस किया अलग अलग टाइम पीरियड जब इन रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ। ये हमारा कार्बोनिफेरस से लेकर के मेसोजोइक तक, फिर यहाँ से लेकर के जुरासिक तक इसका फॉर्मेशन हुआ। जो डेक्कन ट्रैप था वो मेसोजोइक एरा में टेरेसिक से लेकर के क्रेटेशियस तक इसका फॉर्मेशन हुआ। फिर हमारी आ जाती है टर्शरी रॉक, इसमें सेनोजोइक में जो अलग अलग हमारे ये हैं Pleistocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, यहाँ तक इसका फॉर्मेशन होता है। In Himalayan this types of rocks are found, Himalaya में इसी प्रकार की रॉक देखने को हमको मिलती हैं, ठीक। They are also found in the coastal region of peninsula. Coastal region जो है पेनिनसुला के, उसके कोस्टल रीजन में भी देखने को ये रॉक्स मिल जाती हैं, टर्शरी रॉक्स। इसके बाद जो हमारी लास्ट रॉक्स आ जाती हैं वो हमारी है क्वाटरनरी रॉक्स। क्वाटरनरी रॉक हमारी प्लेइस्टोसीन और होलोसीन में उनका फॉर्मेशन हुआ है। सेनोजोइक में प्लेइस्टोसीन होलोसीन में फॉर्मेशन हुआ। In this period northern plains are also formed, ठीक। इसीलिए जो हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स हैं उनका एवोल्यूशन जो है, ये जो हमारा फिजियोग्राफिक डिवीज़न है ये सबसे न्यूएस्ट फिजियोग्राफिक डिवीज़न है, ठीक। Rocks in the northern plains are called quaternary rocks. जो रॉक्स हमारी नॉर्दर्न प्लेन्स में पाई जाती हैं वो हमारी क्वाटरनरी रॉक्स थी। So this was the video regarding the geology of India. I know it is a short video, could not cover the detailed information about the topic, but I hope this amount of information is enough to write down the answer at BA and MA level. So I hope you understand the video very well. If you want more such educational content from me, so stay connected with me. Thank you and see you in the next. Jai Hind doston.